Hello guys, welcome to my new blog. तो गाइस आज हम लोग आए हैं मैहर धाम दर्शन करने के लिए, जो कि है सतना ज़िले में स्थित। और ये धाम ऐसा है जिसे दुनिया में सब लोग जानते हैं। सर्व प्रसिद्ध मंदिर मैहर माता का मंदिर, यानी शारदा माता का मंदिर है, जो कि मैहर धाम में स्थित है। तो गाइस आज हम लोग आए हैं मैहर धाम घूमने और माँ शारदा का आशीर्वाद लेने। तो चलिए गाइस आज हम आपको मैहर नगरिया दिखाते हैं। वैसे तो मंदिर में कैमरा अलाउड नहीं है, फिर भी हम आपको सीढ़ियाँ और यहाँ का क्षेत्र थोड़ा बहुत तो दिखा ही सकते हैं। तो चलिए आपको दर्शन करवाते हैं मैहर धाम के। Let's go. तो गाइस जैसा कि आप जानते हैं मैहर धाम सतना में स्थित है, सतना ज़िले में स्थित है। तो गाइस ये एक ऐसा मंदिर है जो कि एक अत्यंत पवित्र तीर्थ है, जहाँ पर माँ सती का हार गिरा था, जिसके कारण यहाँ का नाम हो गया मैहर। ये देखिए माँ शारदा देवी मंदिर पाँच किलोमीटर है यहाँ से। तो चलिए आपको दर्शन करवाते हैं शारदा माता मंदिर के। गाइस ये देखिए, ये है मेन गेट माँ शारदा मंदिर का, और यहाँ से हम प्रवेश करते हैं इस पवित्र स्थल पे, मतलब मंदिर प्रांगण में हम प्रवेश कर जाते हैं पैर पड़ के। चलिए यहाँ से माँ शारदा मंदिर की सीमा प्रारंभ होती है। ये देखिए प्रसाद की दुकान है और बहुत सारे सामान की दुकान। ये देखिए तो गाइस कई तरह का प्रसाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा। कोई चुनरी और पूजा का सामान लेके तो कोई नॉर्मल सा प्रसाद ले लेता है, जैसी जिसकी श्रद्धा होती है वैसा प्रसाद लेके लोग आगे बढ़ते हैं। और ये देखिए वो जो पहले निकल चुका था वो है सीमा का गेट, मतलब जहाँ से माँ शारदा मंदिर की सीमा प्रारंभ होती है। और ये अलग-अलग गेट बनाए हैं, मतलब आपको ऐसा पूरा महसूस होता है कि आप मैहर धाम में हैं। ये देखिए ये एक और मेन गेट है माँ शारदा मंदिर का। ये इसलिए भी हैं ताकि कोई रास्ता ना भटके, इसीलिए गेट बनाए हैं। मतलब जैसे कि लेवल होते हैं, जब हम कोई गेम खेलते हैं तो वहाँ पर हमें लेवल मिलते हैं, एक लेवल पार पार करके हम दूसरे लेवल में पहुँचते हैं। ये देखिए ये तीसरा गेट है, यहाँ से मतलब हमें मंदिर दूर से दिखाई दे जाएगा। ये देखिए आगे बढ़ते हैं। चलिए ये देखिए यहाँ से रेलिंग स्टार्ट हो जाएँगे, मतलब आप अब शारदा मंदिर प्रांगण में फाइनली प्रवेश कर चुके हैं। और ये देखिए यहाँ से दुकानें इतनी, मतलब इतनी ज़्यादा मात्रा में दुकानें हैं कि आपको अलग महसूस होता है कि आप किसी मंदिर के जब आप पास जाते हैं तो मंदिर से रिलेटेड दुकानें और बहुत सी सामग्री आपको वहाँ पर मौजूद मतलब दिखाई पड़ती है, जिससे कि आपको वैसा फील आता है कि आप किसी मंदिर के आसपास हैं। तो ये देखिए ये है दुकान है जहाँ से आप प्रसाद ले सकते हैं। जब हम फर्स्ट गेट को पार करते हैं वहीं से हमें प्रसाद की दुकानें दिखाई देती हैं। ये देखिए ये मंदिर पहाड़ पर मौजूद है, ये जो आपको पहाड़ दिख रहा है चलिए हम आपको और पास से दिखाते हैं अभी। ये देखिए, ये जो सामने पहाड़ है उस पहाड़ पर मौजूद है माता का मंदिर। और ये देखिए मिठाई की दुकान है। ये सब यहाँ पर मौजूद है ताकि आप प्रसाद लेके माँ को अर्पण कर सकें। जिसकी जैसी श्रद्धा होती है वो वैसा प्रसाद लेके माँ के दरबार में जाता है और माँ उसकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण करती हैं। ये देखिए, ये है मंदिर का प्रवेश द्वार। ये देखिए, ये है महाराज आल्हा की मूर्ति जो कि पश्चावत हाथी पर विराजमान है। और ये देखिए, ये देखिए, ये पश्चावत हाथी पर आल्हा विराजमान है जो कि माँ शारदा के धर्म के पुत्र हैं, मतलब जिनको माँ शारदा अपना बेटा मानती हैं। और आज भी यहाँ के लोग मानते हैं कि माँ शारदा की पहली पूजा आल्हा करते हैं। मतलब सुबह चार बजे आल्हा आके, जो कि अमर हैं, वो यहाँ पर आके पूजा करते हैं, जो आज तक किसी को दिखाई नहीं दिए। और सिर्फ ये लोगों का मत है और कहीं ना कहीं इसमें सच्चाई भी हो सकती है और है भी, ये सच्चाई है। जब पंडित रात को इस मंदिर के पट बंद करते हैं और जब सुबह फिर से खोले जाते हैं तो हर रोज़ वहाँ पर ताज़े फूल चढ़े मिलते हैं। ये मतलब अभी तक हमने आँखों से नहीं देखा, पर यहाँ के लोगों का कहना है कि यहाँ पर ताज़े फूल सुबह चढ़े मिलते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं। और ये देखिए, काफ़ी श्रद्धालु यहाँ पर आए हैं। मतलब हम लोग ऐसे टाइम पे आए हैं कि भीड़ ना हो, फिर भी भीड़ कम नहीं है, भीड़ बढ़ती ही जा रही है। तो चलिए गाइस चलते हैं। ये देखिए सीढ़ियाँ प्रारंभ हो चुकी हैं और ये देखिए ऐसा है मैहर धाम। ऐसे सीढ़ियों से हम चढ़ते हुए, ये देखिए बगल में लोग लौट कर आ रहे हैं जो दर्शन करके आ चुके हैं। हमने सुना है यहाँ पर एक हज़ार से ज़्यादा सीढ़ियाँ हैं, तो हम लोग सीढ़ियों के माध्यम से जाएंगे। ये देखिए, और यहाँ पर लिफ्ट की व्यवस्था भी है, परंतु जब तक हम संघर्ष नहीं करते तब तक दर्शन का भी मज़ा आनंद नहीं आता। तो चलिए चलते हैं। ये देखिए इतने ऊंचाई पर, ये आप देख सकते हैं कि हम कितनी ऊंचाई पर आ गए हैं। ये देखिए हम दिखाते हैं, ज़मीन से लगभग 200-300 फीट ऊपर हम इस समय मौजूद हैं। और लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में दर्शन के लिए आते हैं, क्योंकि ये त्रिकुट पर्वत पे माँ शारदा का मंदिर अत्यंत रमणीय स्थान है। मतलब बहुत बहुत मन को शांति देने वाला और सभी इच्छाओं को पूर्ण करने वाला यह स्थान है मैहर धाम। अगर आपको ट्रैवलिंग का शौक़ है तो एक बार ज़रूर आइए मैहर धाम, जो कि सतना ज़िले में स्थित है। और जब आप गूगल पर टाइप करते हैं मैहर तो आपको वहाँ से रिज़ल्ट में शो हो जाता है। मैहर धाम बहुत फेमस मंदिर है, जहाँ के लिए आप ट्रेन से लेके बस से लेके किसी भी अपने ट्रांसपोर्ट से आ सकते हैं।
ये देखिए कई हज़ारों भक्त यहाँ पर आए हुए हैं। ये देखिए श्रद्धालु लगातार बढ़ते जा रहे हैं। धीरे धीरे करके हम लोग ऊंचाई पर पहुँच रहे हैं। अभी हमें बहुत ऊंचाई पर जाना है और वहाँ पर गाइस एक बात है, कैमरा अलाउड नहीं है, इसलिए हम शायद दर्शन नहीं करवा पाएँगे। फिर भी जितना हो सकता है हम उतना आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। चलिए बढ़ते चलते हैं आगे। और ये देखिए नीचे का नज़ारा और ये श्रद्धालु बढ़ते हुए जय माँ शारदे के जयकारे और नारों को नारों की गूंज यहाँ पर गूंज रही है। जय माँ शारदे, जय माँ शारदे की। और इसी के साथ हम लोग माँ शारदा के दर्शन के लिए आगे बढ़ रहे हैं। और ये देखिए, ये है मेन गेट। तो गाइस यहाँ से वीडियो शायद थोड़ी ब्लर हो सकती है। ये देखिए जय माँ शारदा, ये मंदिर का गेट है। इसके बाद हम एंटर कर जाएँगे मंदिर के अंदर। फाइनली इतनी क्लियर वीडियो नहीं है शायद। तो गाइस वहाँ के बाद कैमरा बंद करवा दिया था और दर्शन के बाद अब हम लोग मंदिर से बाहर निकल आए हैं क्योंकि वहाँ पर कैमरा अलाउड नहीं है। तो गाइस हमने तो guys thanks for watching my blog and जुड़े रहिए sharda tours and travels के साथ। धन्यवाद।